हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK2020 YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 22 मई के इस करंट अफेयर वीडियो को आप ध्यान से देखिए और बाद में आप सोचिए कि इसी तरह का करंट अफेयर देखने की आदत आपने एक साल तक के लिए बना ली तो आपका जो सोचने का तरीका है वो बिल्कुल ही बदल जाएगा और आपकी आने वाले एग्जामिनेशन में करंट अफेयर का एक सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं हो सकता, यह हमारा वादा है। और हर वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया गया? हर साल अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 22 मई। और जब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन आया है तो इनसे जुड़े हुए और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसा कि जैव विविधता शब्द का पहली बार प्रयोग किसने किया था? वन्य जीव वैज्ञानिक और संरक्षणवादी रेमंड एफ दसमान ने 1968 में सबसे पहली बार यह जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी शब्द का यूज किया था। एक और भी क्वेश्चन बनता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता वर्ष के रूप में मनाया गया था? 2010 को। किस वर्ष को? 2010 को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता वर्ष के रूप में मनाया गया था। और यहां इस इमेज को देखिए, 22 मई 2020 international day for biological diversity, और इस साल की थीम क्या रखी गई है वो भी यहां आप पढ़ सकते हैं। Our solutions are in nature, यानी कि हमारी जो मुसीबतें हैं इसी का सॉल्यूशन हमारे नेचर में है। और याद रखो, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा वर्ष 2000 में संकल्प के माध्यम से इस दिवस को मनाने की घोषणा की गई थी। और भारत सरकार ने भी बायोडाइवर्सिटी के तहत हमारे बाघ को संरक्षण प्रदान किया है। तो भारत सरकार द्वारा सन 1973 से बाघ परियोजना आरंभ की गई, जो कि बाघों के संरक्षण से संबंधित है और अब इसके उत्साहवर्धक परिणाम देखने को भी मिलने लगे हैं और बाघों की जो संख्या है वो हमारे भारत देश में बढ़ गई है। तो दोस्तों, इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन, निम्न में से किसको आधुनिक भारतीय समाज का जन्मदाता कहा जाता है? आधुनिक भारतीय समाज का जन्मदाता कहा जाता है राजा राम मोहन राय को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी राजा राम मोहन राय। और वो सुर्खियों में क्यों रहे? क्योंकि 22 मई 1772 में राजा राम मोहन राय का जन्म हुआ था। यानी कि 22 मई को हर साल राजा राम मोहन राय की जन्म जयंती मनाई जाती है। तो हमारे इस समाज सुधारक के बारे में आपको इतना याद रखना है कि इसका पूरा नाम क्या है, राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय का जन्म 22 मई 1772 में हुआ। जन्मभूमि है भारत के बंगाल में, पश्चिम बंगाल में हुगली जिले के राधानगर गांव में राजा राम मोहन राय का जन्म हुआ। और राजा राम मोहन राय की मृत्यु 27 सितंबर 1833 में इंग्लैंड के ब्रिस्टल में हुई। और मृत्यु स्थान कहां पर है? इंग्लैंड, और वो भी कहां पर? ब्रिस्टल में। और राजा राम मोहन राय बहुत सी भाषाएं बोल सकते थे, एक्सपर्ट थे बहुत सी भाषाओं में, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, ग्रीक, हिब्रू यानी कि इब्रानी आदि भाषाओं के ज्ञाता थे हमारे राजा राम मोहन राय। और राजा राम मोहन राय का समाज के मामले में विशेष योगदान देखे तो सती प्रथा का निवारण, भारतीय समाज की कट्टरता, रूढ़िवादिता एवं अंधविश्वासों को दूर करने के लिए उसे आधुनिक बनाने का प्रयास किया था राजा राम मोहन राय ने। और राजा राम मोहन राय की जो भाभी थी उनको समाज ने सती कर दिया और इसीलिए उन्होंने तय किया कि किसी भी तरह से सती प्रथा को समाज में मिटाना चाहिए। और राजा राम मोहन राय ने ब्रह्मो समाज की स्थापना की, यूनिटेरियन एसोसिएशन की भी स्थापना की और उन्होंने स्वयं एक बंगाल पत्रिका संवाद कौमुदी भी आरंभ की थी और यहाँ आप इसकी फ्रंट पेज को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों यह हमारे समाज सुधारक थे राजा राम मोहन राय। तीसरा क्वेश्चन, एनटीपीसी ने संयुक्त उद्यम स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? एनटीपीसी पूरा नाम पढ़े तो national thermal power corporation limited ने हाल ही में संयुक्त उद्यम स्थापित करने के लिए ओएनजीसी के साथ समझौता किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ओएनजीसी। तो देखो, इस समझौते के अंतर्गत एनटीपीसी और ओएनजीसी कंपनियां भारत सहित विदेशों में अपतटीय पवन और अन्य नवीनीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं की स्थापना की संभावना तलाश करेगी। और ओएनजीसी को 2040 तक अपने पोर्टफोलियो में कितने गीगावाट अक्षय ऊर्जा जोड़ने की महत्वाकांक्षी लक्ष्य रखा है? तो ओएनजीसी ने 2040 तक अपने पोर्टफोलियो में 10 गीगावाट अक्षय ऊर्जा जोड़ने का लक्ष्य रखा है। यह बात भी आप याद रख लीजिए। और दोस्तों इसी तरह जो इवेंट होती है इनसे जुड़े और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, उसी के बारे में भी मैं आपसे चर्चा करता हूं। लेकिन हम बात करते हैं oil and natural gas corporation limited की, हिंदी में कहे तो तेल और प्राकृतिक गैस निगम। इसकी स्थापना कब हुई? 14 अगस्त 1956 में ओएनजीसी की स्थापना हुई। ओएनजीसी।
का मुख्यालय दिल्ली में स्थित है। और ओएनजीसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन है? तो यहां आप देख सकते हैं शशि शंकर, वो वर्तमान ओएनजीसी के अध्यक्ष एवं एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर है। और यह समझौता हुआ है एनटीपीसी और ओएनजीसी के बीच। तो एनटीपीसी का पूरा नाम मैंने बताया, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, और इसकी स्थापना 7 नवंबर 1975 को की गई। एनटीपीसी का मुख्यालय कहां पर स्थित है? नई दिल्ली में। और एनटीपीसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन है? गुरदीप सिंह, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। और अब बात करते हैं चौथे क्वेश्चन की। Indira Gandhi national open university के ऑनलाइन एमए हिंदी कार्यक्रम का शुभारंभ किसने किया? तो इग्नू, जो एक ओपन नेशनल यूनिवर्सिटी है, और उन्होंने हाल ही में एक ऑनलाइन एमए हिंदी कार्यक्रम लॉन्च किया है। और यह लॉन्च किया है हमारे शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने, यानी कि हमारे एमएचआरडी मिनिस्टर ने इस हाल ही में ऑनलाइन एमए हिंदी कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। तो देखो, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने फेसबुक लाइव सत्र के जरिए इग्नू के ऑनलाइन एमए हिंदी कार्यक्रम का शुभारंभ किया और इस कार्यक्रम से हमारी पढ़े इंडिया ऑनलाइन पहल को मजबूती मिलेगी। तो हाल ही में कोविड 19 का संक्रमण फैल चुका है पूरे भारत में और विश्व में, तो कई सारे ऑनलाइन कार्यक्रम के जरिए बच्चों को या तो कॉलेजियन को पढ़ाया जाएगा। और बात करते हैं Indira Gandhi national open university की, तो इसकी स्थापना कब हुई है? 1985 में, यानी कि 1985 में इग्नू की स्थापना हुई। और इसके स्थापक कौन है? हमारे भारत देश की सरकार, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इग्नू की स्थापना की। इसके कुलपति कौन होते हैं? हमारे देश के राष्ट्रपति हमेशा इग्नू के कुलपति होते हैं। और उपकुलपति वर्तमान में कौन है? नागेश्वर राव। और क्षेत्रीय केंद्रों की बात करें तो समूचे भारत में इग्नू के क्षेत्रीय केंद्रों की संख्या है 67। और छात्रों की संख्या कितनी है? हमारे भारत में इस 67 क्षेत्रीय केंद्रों में छात्रों की संख्या कुल मिलाकर है 4 मिलियन से भी अधिक, यानी कि तकरीबन 40 लाख से भी अधिक स्टूडेंट इग्नू के माध्यम से अध्ययन कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। पांचवा क्वेश्चन, एयरटेल अफ्रीका ने कोविड 19 से प्रभावित हुए बच्चों और परिवारों की सहायता करने के लिए किसके साथ भागीदारी की है?
एयरटेल अफ्रीका ने हाल ही में यूनिसेफ के साथ कोविड 19 से प्रभावित हुए बच्चे और परिवार की सहायता करने के लिए साझेदारी की है। किसके साथ? यूनिसेफ के साथ। तो इनसे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन बनता है कि यूनिसेफ और एयरटेल अफ्रीका के बीच हुई इस साझेदारी का उद्देश्य क्या है? बच्चों को दूरस्थ शिक्षा तक पहुंच प्रदान करना और मोबाइल नकद हस्तांतरण के माध्यम से उनके परिवार तक नकद सहायता पहुंचाना। यानी कि मतलब यह हुआ कि यूनिसेफ और एयरटेल अफ्रीका दोनों मिलकर गरीब बच्चों के परिवारों को नकद हस्तांतरित करेगी। इनमें से एक मोबाइल खरीदा जाएगा और दूरस्थ शिक्षा तक पहुंच बनाई जाएगी। और इसी तरह की हाल ही में समझौते की बात हुई है यूनिसेफ और एयरटेल अफ्रीका के बीच। तो इन दोनों के द्वारा मोबाइल तकनीक का इस्तेमाल लगभग 133 मिलियन स्कूली बच्चों को लाभान्वित करने के लिए किया जाएगा। तो बहुत ही यह अच्छा कदम उठाया गया है बच्चों की शिक्षा के लिए। और बात करते हैं एयरटेल अफ्रीका की, तो इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है? रघुनाथ मांडव, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। और इसी के साथ समझौता हुआ है यूनिसेफ का। तो यूनिसेफ से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन कुछ दिन पहले ही करंट अफेयर में था कि हाल ही में डैनी काये ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? यूनिसेफ द्वारा प्रियंका चोपड़ा को यह डैनी काये ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो बात करते हैं यूनिसेफ की। यूनिसेफ का पूरा नाम क्या होता है? The United Nations International Children's Emergency Fund. और यूनिसेफ को नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। कब? तो यूनिसेफ को 1965 में उसके बेहतर कार्य के लिए शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और यूनिसेफ का मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। और यूनिसेफ की कार्यकारी निदेशक कौन है? हेनरिटा एच फॉर। और यूनिसेफ की स्थापना कब हुई? 11 दिसंबर 1946 में यूनिसेफ की स्थापना हुई। छठा क्वेश्चन, हाल ही में भारत और किस देश के बीच अंतर्देशीय जल पारगमन एवं व्यापार प्रोटोकॉल के द्वितीय परिशिष्ट पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो भारत और बांग्लादेश के बीच इसी प्रकार के अंतर्देशीय जल पारगमन एवं व्यापार प्रोटोकॉल के द्वितीय परिशिष्ट पर हस्ताक्षर किए गए। किसके साथ? बांग्लादेश के साथ। तो क्या मामला है देखो, नवीन समझौते के बाद भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल के तहत परिवहन मार्गों की संख्या 8 से बढ़कर अब 10 हो गई है, यानी कि हमारे और बांग्लादेश के बीच जल परिवहन संभवित होगा। और यह समझौता किसी तीसरे देश में भी माल परिवहन की अनुमति देता है। और इसी प्रोटोकॉल पर पहली बार वर्ष 1972 में हस्ताक्षर किए गए थे, यानी कि जब बांग्लादेश पाकिस्तान से मुक्त हुआ, यानी कि पूर्व पाकिस्तान जब बांग्लादेश बना तब पहली बार इसी प्रकार के प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर हुआ था। और बात करते हैं बांग्लादेश की, तो पहले तो यहां आप मैप में देखिए कि बिल्कुल पश्चिम बंगाल से सटा हुआ यह बांग्लादेश, जिसकी कैपिटल का नाम क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? शेख हसीना। बांग्लादेश के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? अब्दुल हामिद। और बांग्लादेश से जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन करंट अफेयर में था कि बांग्लादेश का राष्ट्रीय नारा अब क्या होगा? जय बांग्ला, जो बांग्लादेश का अब राष्ट्रीय नारा होगा। सातवां क्वेश्चन, आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत कितने करोड़ रुपए से कम की सरकारी खरीद में वैश्विक निविदाओं को रोक दिया जाएगा? तो हाल ही में आत्मनिर्भर भारत अभियान को लॉन्च किया गया है और इसमें मेड इन इंडिया को बढ़ावा दिया जा रहा है। और इसलिए हमारी केंद्र सरकार ने तय किया है कि 200 करोड़ रुपए से कम की सरकारी खरीद में वैश्विक निविदाओं को रोक दिया जाएगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 200 करोड़। तो देखो, सामान्य वित्तीय नियम 2017 में संशोधन, इसकी घोषणा आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत की गई है। और जीएफआर, इसका पूरा नाम क्या होता है? जनरल फाइनेंशियल रूल्स, हिंदी में कहे तो सामान्य वित्तीय नियम। और इसी के बारे में बात करें तो सामान्य वित्तीय नियम को पहली बार 1947 में जारी किया गया था और जीएफआर यानी कि जनरल फाइनेंशियल रूल्स 2017 को 2017 में संशोधित किया गया था ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि कोई संगठन लचीलेपन से समझौता किए बिना अपने व्यवसाय का प्रबंधन कर सकता है। और बात करते हैं अब आठवें क्वेश्चन की। भारत सरकार ने पारिस्थितिक रूप से संवेदनशील भौगोलिक क्षेत्रों की पहचान करने के लिए किस समिति का गठन किया था? तो हमारे भारत सरकार ने पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील भौगोलिक क्षेत्रों की पहचान करने के लिए डॉक्टर कस्तूरी रंगन समिति का गठन किया था। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है डॉक्टर कस्तूरी रंगन। और बात करते हैं इसी समिति की, तो हाल ही में हाईलाइट में क्यों है? क्योंकि 21 मई 2020 को केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बातचीत की। किस मामले में बातचीत की? कि वीडियो सम्मेलन में भाग लेने वाले राज्यों में कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, गोवा, तमिलनाडु और गुजरात राज्य शामिल थे। और इसमें डिसीजन लिया गया कि हमारा जो पश्चिम घाट है इसे इस तरह का संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया जाए? तो देखो, भारत सरकार ने डॉक्टर कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय कार्य समूह का गठन किया और इसी के तहत इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया घोषित किए जाएंगे और इसमें जो पश्चिमी घाट है उसे भी सूचित किया गया है। और जब किसी क्षेत्र को इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया घोषित किया जाता है तो इसका मतलब है कि वहां खनन, थर्मल प्लांट, उत्खनन, निर्माण और उद्योग की स्थापना पर प्रतिबंध लग जाएंगे और यहां पर्यावरण को संरक्षित कर दिया जाएगा। नौवां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपी स्टार्टअप फंड की स्थापना के लिए किसके साथ समझौता किया है? उत्तर प्रदेश की सरकार ने यूपी स्टार्टअप फंड की स्थापना करने के लिए हाल ही में सिडबी के साथ समझौता किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है सिडबी। तो देखो, उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपी सूचना प्रौद्योगिकी और स्टार्टअप नीति 2017 के तहत यूपी स्टार्टअप फंड को सिडबी द्वारा प्रतिबंधित किया जाएगा। और बात करते हैं सिडबी की, तो सिडबी का पूरा नाम क्या होता है? Small industries development bank of India SIDBI का पूरा नाम होता है। तो पहले तो हम बात करते हैं इस समझौते की, और इस नीति में 15 करोड़ रुपए का प्रारंभिक योगदान दिया गया है सिडबी के द्वारा। और फंड का उद्देश्य क्या है? उत्तर प्रदेश में विभिन्न क्षेत्रों में मौजूद पंजीकृत स्टार्टअप उपक्रमों का सहयोग करना और इसी को हाल ही में विकसित करना, क्योंकि कोविड 19 के कारण बहुत से जो क्षेत्र है वो अपना स्टार्टअप स्टॉप कर चुके हैं, तो फिर से शुरू करना होगा। और बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? 24 जनवरी को, क्योंकि उत्तर प्रदेश की स्थापना 24 जनवरी 1950 को हुई। उत्तर प्रदेश की कैपिटल का नाम क्या है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश की वर्तमान राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। और उत्तर प्रदेश से प्रथम महिला मुख्यमंत्री का नाम जुड़ा है, क्योंकि अक्टूबर 1963 में सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश एवं भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी। और यहां आप देख सकते हैं सुचेता कृपलानी, जो हमारे देश के एक स्वतंत्र सेनानी महिला थी। और इसी के साथ जब समझौते की बात आती है सिडबी की, तो सिडबी का मुख्यालय कहां पर स्थित है? लखनऊ में। सिडबी की स्थापना कब हुई? 2 अप्रैल 1990 को सिडबी की स्थापना हुई। और अगस्त 2017 से मोहम्मद मुस्तफा सिडबी के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक है, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। और सिडबी का उद्देश्य क्या है? पुनर्वित्त सुविधाएं और उद्योगों को अल्पकालिक ऋण प्रदान करना सिडबी का उद्देश्य रहा है। और इसी के तहत कई सारे स्टार्टअप्स को सहायता दी जाएंगी। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में एशले कूपर का निधन हो गया, वे किस खेल से जुड़े थे? तो यहां आप देख सकते हैं एशले कूपर जिसका हाल ही में निधन हो गया है वो एक ऑस्ट्रेलियन टेनिस प्लेयर थे, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है टेनिस। तो पहले तो आप इस एशले कूपर को देखिए। एशले कूपर का जन्म 15 सितंबर 1936 को ऑस्ट्रेलिया के मेलबोर्न में हुआ था और 8 बार के ग्रैंड स्लैम टेनिस चैंपियन रह चुके हैं एशले कूपर। उम्र थी 83 इयर्स, यानी कि 83 इयर्स की आयु में एशले कूपर का निधन हो गया है और वो एक पूर्व ऑस्ट्रेलियाई टेनिस प्लेयर थे, यह बात भी आप याद रख लीजिए। और एशले कूपर अपने कैरियर के दौरान वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन के दौरान दुनिया के नंबर वन खिलाड़ी के स्थान पर रहे थे। वर्ष 2007 में टेनिस में उनके अमूल्य योगदान के लिए ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है एशले कूपर को, जिसका हाल ही में निधन हो गया है। ग्यारहवां क्वेश्चन, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत ग्रामीण सड़क विकास में किसका उपयोग किया जाएगा? तो आंसर आपकी आंखों के सामने है, यह है कॉयर जियो टेक्सटाइल और ग्रामीण सड़क विकास में इसका उपयोग किया जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कॉयर जियो टेक्सटाइल। तो देखो, कॉयर जियो टेक्सटाइल एक प्रकार के पारगम्य कपड़े हैं जो प्राकृतिक रूप से मजबूत, अत्यधिक टिकाऊ, टूट-फूट, मोड़ एवं नमी प्रतिरोधी है और किसी भी सूक्ष्म जीवी हमले से मुक्त है। और इसीलिए जो ग्रामीण सड़कों को बनाया जाएगा इसमें कॉयर जियो टेक्सटाइल का यूज किया जाएगा और इसका मुख्य अनुप्रयोग सिविल इंजीनियरिंग उद्योग में है। तो यह बात भी आप याद रख लीजिए। और इसी के साथ बात करते हैं प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के फेज थ्री की। तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का चरण तीसरा कब शुरू किया गया था? दिसंबर 2019 में यह ग्रामीण सड़क योजना का तीसरा चरण शुरू किया गया था और इसके तहत एक लक्ष्य भी तय किया गया है। तो इनसे जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन बनता है कि तीसरे चरण में कितने किलोमीटर मार्गों के समेकन पर ध्यान केंद्रित किया गया है। तो इस तीसरे चरण में 1.25 लाख किलोमीटर सड़कें बनेंगी। आंसर देख लीजिए, 1,25,000 किलोमीटर सड़कें निर्मित की जाएगी इस हमारे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के फेज थ्री के तहत। और इसका उद्देश्य क्या है? ग्रामीण कृषि बाजारों, अस्पतालों और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों को जोड़ना इस ग्रामीण सड़क योजना का उद्देश्य है। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कितने देशों के राजदूतों और उच्चायुक्तों से क्रेडेंशियल स्वीकार किए हैं? हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में सात देशों के राजदूतों और उच्चायुक्तों से क्रेडेंशियल स्वीकार किए हैं, यानी कि अन्य सात देशों के राजदूत या उच्चायुक्त भारत में नियुक्त किए गए हैं। तो यह सात कौन-कौन से? तो उत्तर कोरिया से राजदूत चॉय हुई चौल, सेनेगल के राजदूत अब्दुल वहाब हैदर, त्रिनिदाद और टोबेगो के उच्चायुक्त रोजर गोपाल, मॉरिशस के उच्चायुक्त सेंटी बाय हनुमनजी, ऑस्ट्रेलिया के उच्चायुक्त बैरी रॉबर्ट ओ फेरेल, कोटे डी आइवर से राजदूत M N D R Y Eric Camilli, Rwanda के उच्चायुक्त जैकलिन मुकांगिरा। तो इन सातों उच्चायुक्त या राजदूतों को भारत में नियुक्त किया गया है। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में Indian air force test flight से निकली सोनिक बूम ने निम्न में से किस शहरवासियों को आश्चर्यचकित कर दिया? तो पहले तो यहाँ आप इमेज में देखिए, यह हमारे भारत देश का Indian air force test flight है और इनसे निकली सोनिक बूम ने हाल ही में बंगलुरु के शहरवासियों को आश्चर्यचकित कर दिया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बंगलुरु। तो देखो, कर्नाटक के बंगलुरु में 20 मई 2020 को एक सुपरसोनिक प्रोफाइल से युक्त Indian air force test flight से निकली तेज ध्वनि से, जिसे सोनिक बूम के रूप में जाना जाता है, उन्होंने शहरवासियों को आश्चर्यचकित कर दिया। और एक क्वेश्चन और बनता है कि सुपरसोनिक किसे कहते हैं? तो आवाज की रफ्तार से भी तेज गति होती है जिस प्लेन की, उसे हम सुपरसोनिक कहते हैं। तो याद रखो, जब कोई वस्तु ध्वनि की गति से अधिक तेजी से हवा के माध्यम से यात्रा करती हुई शॉक वेव्स बनाती है तो उसे सोनिक बूम के रूप में जाना जाता है। यदि विमान कम ऊंचाई पर उड़ रहा है तो सोनिक बूम से भूकंप आने और कांच के टूटने के समान झटके लग सकते हैं और इसी तरह की हाल ही में घटना हुई है बंगलुरु में। और अब बात करते हैं पिछले वीडियो के क्वेश्चन की। तो पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में रिलीज जयतु भारतम गीत किसने लिखा है? जयतु भारतम गीत प्रसून जोशी ने लिखा है और तकरीबन 200 से अधिक सिंगरों ने गाया है। बहुत ही खूबसूरत गीत है। तो प्लीज दोस्तों, आपने यूट्यूब ऊपर यदि नहीं सुना है तो सुन लीजिएगा। और इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है जयंती जोटदेर ने, और उन्होंने फर्स्ट व्यू है यानी कि सबसे पहले इस वीडियो को देखा है, तो आपको बहुत बहुत बधाई। और इस क्वेश्चन का सही आंसर लिखा है शैलेश कुमार तबियाड ने, और वो हमेशा पूरे सेंटेंस में आंसर लिखते हैं, तो आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और सूरत गुजरात से प्रियंक चौधरी ने भी इसका सही आंसर दिया है कि जयतु भारत सॉन्ग लिखा है प्रसून जोशी ने। और इस क्वेश्चन के सही आंसर देने वाले हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड में है गजेंद्र नाहक, उन्होंने लिखा है गोवा से कि प्रसून जोशी ने इस गीत को लिखा है और किन किन कलाकारों ने इसे गाया है वह बात भी लिखी है। और मुकेश कुकड़िया गुजरात राजकोट जसदन बरवाला से, मेर शीतल गुजरात के नवागाम से, चेतन कंजरिया गुजरात के बावला से और संगीता, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। सुरक्षा कारणों की वजह से हंको प्रथा आज भी किस देश में लोकप्रिय है? तो यह शब्द शायद आप पहली बार सुन रहे हैं, तो कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था हंको प्रथा आज भी किस देश में लोकप्रिय है। चार कंट्री के नाम आपकी स्क्रीन पर है और उसी में से सही आंसर चुनना है और आंसर लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों आंसर देना मत भूलिएगा। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के जरिए आपके दोस्तों को इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।